Welcome guys, welcome to my channel. आज हम लोग DSSSB का जो question paper हमने स्टार्ट किया हुआ था उसके सेकंड पार्ट को डिस्कस करेंगे। ऑलरेडी चैनल के ऊपर इसका फर्स्ट पार्ट आ चुका है, जिसके अंदर हम काफ़ी क्वेश्चंस को डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। आज हम इसका सेकंड पार्ट डिस्कस करेंगे। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो आप हमारे प्लेलिस्ट सेक्शन को विजिट कर सकते हैं। हम बहुत लंबे टाइम से Economics के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर रहे हैं। आप चाहो तो हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, क्योंकि जो भी टॉपिक हम अपने चैनल पे डिस्कस करते हैं उसकी पीडीएफ आपको हमारे Telegram channel economicsbydd पर मिल जाएगी। वहाँ पर प्रीवियस ईयर question paper के साथ साथ Economics की डिफरेंट डिफरेंट बुक की पीडीएफ भी आपको वहाँ मिल जाएगी। तो आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है, पहले क्वेश्चन में देखो क्या बोला गया है, the degree of price discrimination has been distinguish by. Question में बोला गया है जो हम प्राइस डिस्क्रिमिनेशन पढ़ते हैं कि किसी से कम प्राइस लेना, किसी से ज़्यादा प्राइस लेना, प्राइस का डिस्क्रिमिनेशन करना, और उसमें हम क्या पढ़ते हैं, first degree price discrimination, second degree price discrimination, third degree price discrimination. ये जो है डिस्टिंग्विश किसने किया था, तो ये काम जो है पीगू ने किया था 1920 के अंदर। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में आपसे एपी लर्नर ने जो मोनोपोली पावर को मेजर करने के लिए इंडेक्स बोला था उसका आपसे फॉर्मूला पूछा गया है। मोनोपोली पावर को मेजर करने के लिए जो एपी लर्नर ने हमें फॉर्मूला बताया था वो क्या था, प्राइस में से जब हम मार्जिनल कॉस्ट को माइनस कर देते हैं और क्या करते हैं, प्राइस के साथ या एवरेज रिवेन्यू के साथ उसको डिवाइड कर देते हैं, तो हम क्या कर पाते हैं, मोनोपोली पावर कितनी है एक फर्म के पास वो उसका हम अंदाज़ा लगा लेते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, cross elasticity of demand for a product of pure monopoly. इस क्वेश्चन में ज़्यादा स्ट्रेस कहाँ दिया गया है कि हमें क्रॉस इलास्टिसिटी डिमांड बतानी है, लेकिन किसकी बतानी है, ऐसे प्रोडक्ट की जो कि प्योर मोनोपोली में मिलता है। प्योर मोनोपोली मतलब बेचने वाले का मार्केट पर पूरा का पूरा अधिकार है। इसका मतलब बेचने वाला, बेचने वाला जो है वो मार्केट में अकेला व्यक्ति है, प्रोडक्ट की सप्लाई वही करता है और मार्केट में उस प्रोडक्ट का कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है।
उसका कोई सब्सिट्यूट नहीं है। ऐसा नहीं है कि आपको एक जो सेलर बेच रहा है अगर आपको वहाँ से परचेज नहीं करना तो आप कहीं और से कर सकते हैं। तो ऐसा प्रोडक्ट जिसका मार्केट में एक ही सप्लायर करने वाला है और उस प्रोडक्ट की आपसे क्या पूछ ली, क्रॉस इलास्टिसिटी पूछ ली, तो ऐसे में इसकी जो क्रॉस इलास्टिसिटी रहेगी वो equal to one equal to zero रहेगी, क्योंकि मार्केट में बेचने वाला अकेला व्यक्ति है, कोई उसका सब्सिट्यूट नहीं है। तो ऐसे में हमसे क्रॉस इलास्टिसिटी पूछी है तो वो रहेगी इक्वल टू ज़ीरो। अगला क्वेश्चन देखिए, आपसे अगले क्वेश्चन में क्या पूछा गया, टोटल कॉस्ट पूछी है, लेकिन मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन के अंदर। अब हमें पता है मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन ऐसी सिचुएशन होती है कि किसी प्रोडक्ट को बेचने वाले बहुत ज़्यादा, खरीदने वाले बहुत ज़्यादा और प्रोडक्ट में डिफरेंशिएशन पाया जाता है। तो ऐसे में जब एकाधिकार प्रतियोगिता में ये सब करैक्टरिस्टिक्स हैं तो उनको प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन को लोगों को बताने के लिए एडवर्टाइजमेंट पर या फिर हम कहें सेलिंग कॉस्ट काफ़ी उठानी पड़ती है। तो इसीलिए जब आपसे ये पूछा जाए कि मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में टोटल कॉस्ट क्या होगी, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन में टोटल कॉस्ट हमारी production cost plus selling cost दोनों आएंगी। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, अगले क्वेश्चन में बोला गया है सिचुएशन है मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन की, एकाधिकार प्रतियोगिता की है, बहुत सारी फर्म मार्केट में एंट्री कर सकती हैं और साथ साथ क्या है, मार्केट में लॉन्ग रन के अंदर प्राइस में किसी तरह का कोई कंपटीशन नहीं है। और हर एक फर्म की एक करैक्टरिस्टिक्स है, वो क्या कि हर एक फर्म जितना प्रोड्यूस कर सकती है उससे कम प्रोड्यूस करती है। तो इस सिचुएशन को हम क्या बोलेंगे, तो ये वाला क्वेश्चन हम htet में भी काफ़ी बार सॉल्व कर चुके हैं कि जब एक फर्म के पास जितनी कैपेसिटी है वो उससे कम प्रोड्यूस करती है, तो इसका मतलब वो क्या करती है, वो उसके पास एक्सेस कैपेसिटी पाई गई है। जैसे मैं आपको डायग्राम से बताऊं, हमने मोनोपोलिस्टिक के कंपटीशन में क्या किया है, डायग्राम किया है, ये आपका ए आर कर्व है, ये आपका एम आर कर्व है, और हमने देखा है कि एवरेज कॉस्ट कर्व अपने मिनिमम से पहले ही कट करके जाता है एवरेज रिवेन्यू कर्व को, और एक फर्म क्या करती है, अपनी कैपेसिटी ओ क्यू तक आउटपुट बनाती है। कैपेसिटी उसके अंदर बनाने की कितनी है, ओ क्यू वन है। इसका मतलब हमें क्या समझ आया, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन के अंदर फर्म ई पॉइंट तक अपने आउटपुट को बना रही है, लेकिन उसके पास कैपेसिटी ई वन पॉइंट तक बनाने की है, तो उसके यहाँ पर एक्सेस कैपेसिटी पाई जाती है, लेकिन वो उसका यूज़ नहीं कर रही। तो इसीलिए ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि कौन से मॉडल के अंदर ये बिलीव किया जाता है कि जो राइवल फर्म है वो किसी भी तरह के प्राइस में कोई चेंज नहीं करेगी, अपने प्रोडक्ट का प्राइस क्या रखेगी, कांस्टेंट रखेगी। तो आपने पढ़ा है कि हम कुरनोट और बर्टन दो को पढ़ते हैं ओलिगोपोली मार्केट में स्पेशली। कुरनोट क्या कहता है कि राइवल फर्म प्रोडक्ट के आउटपुट में कोई चेंज नहीं करेगी, और बर्टन क्या कहता है कि उसकी जो राइवल फर्म है, प्रतियोगी जो फर्म होगी, प्राइस में किसी भी तरह का कोई चेंज नहीं करेगी, जितना भी चेंज करना था प्राइस में वो हो चुका है, अब उसकी राइवल फर्म प्रोडक्ट के प्राइस में कोई चेंज नहीं करेगी, ऐसा बर्टन मॉडल में बताया गया है डायग्राम से। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है किंक डिमांड कर्व, जो कि प्राइस रिजिडिटी को बताता है। मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन मैंने अभी बताया आपको, एक्सेस कैपेसिटी होती है वहाँ पर, प्राइस लीडरशिप हम ओलिगोपोली में पढ़ते हैं, ग्रुप इक्विलिब्रियम हमारा मोनोपोलिस्टिक के साथ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, आपसे पूछा है मार्जिनल रिवेन्यू फर्म का मार्जिनल रिवेन्यू का पूछा है परफेक्ट कंपटीशन। आपको पता है परफेक्ट कंपटीशन मार्केट की ऐसी सिचुएशन होती है, प्रोडक्ट को बेचने वाले बहुत ज़्यादा हैं, खरीदने वाले बहुत ज़्यादा है, होमोजीनियस प्रोडक्ट होता है, तो ए आर और एम आर दोनों बराबर होते हैं, तो हमारा यहाँ पर मार्जिनल रिवेन्यू और एवरेज रिवेन्यू में कोई डिफरेंस नहीं होता, तो मार्जिनल रिवेन्यू हमेशा प्राइस के बराबर होगा परफेक्ट कंपटीशन के अंदर। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the industry demand curve and average revenue curve same in case of. आपसे बोला गया एक इंडस्ट्री है, उसका डिमांड कर्व और एवरेज रिवेन्यू कर्व किस मार्केट में सेम होता है। तो हमने पढ़ा है मोनोपोली मार्केट एक ऐसी मार्केट होती है जिसमें फर्म और इंडस्ट्री में कोई डिफरेंस होता ही नहीं है, जो एक ही व्यक्ति बेचने वाला होता है वही अकेला फर्म क्रिएट करता है और उसी से इंडस्ट्री बनती है। तो यहाँ पर मोनोपोली आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा है, इनकम इलास्टिसिटी पूछी है लग्जरी गुड में। तो हम इसको भी डायग्राम से करेंगे, एक तरफ इनकम को लेंगे और दूसरी तरफ डिमांड लेंगे क्वांटिटी। अब जैसे इतनी इनकम पर इतनी क्वांटिटी आप डिमांड कर रहे हो, तब देखो जब आपकी इनकम थोड़ी सी बढ़ जाती है तो लग्जरी गुड्स की हमें ज़्यादा नीड होती है, हम चाहते हैं कि हमारे घर में हर तरह की लग्जरी गुड्स आए, तो इनकम में थोड़ा सा चेंज होता है, लेकिन हम क्या करते हैं लग्जरी गुड्स के प्रोडक्ट की डिमांड को बहुत ज़्यादा बढ़ा देते हैं। तो यहाँ पर जो आपकी इनकम इलास्टिसिटी आएगी ना वो क्या रहेगी, ग्रेटर देन वन रहेगी। ऑप्शन नंबर बी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगर आप जितने भी क्वेश्चंस करो पेपर में डायग्राम से कर दो ना, तो आपके क्वेश्चन की जो गलत होने के चांसेस है वो क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे।
तो जितने भी क्वेश्चंस के आपको डायग्राम बनाने आते हैं तो आप बनाने की प्रैक्टिस ज़रूर करें कि क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, मुझे कैसे इसका डायग्राम बनाना है। जैसे अगले क्वेश्चन को देखो, in a straight line demand curve meeting two axis, कह रहे हैं एक स्ट्रेट लाइन डिमांड कर्व है, दोनों एक्सिस को टच कर रहा है। देखो ओ एक्स को भी इसने मीट किया है और ओ वाई को भी मीट किया है। क्वेश्चन में पूछ क्या रहा है, बोल रहा है मार्जिनल रिवेन्यू बताओ, कहाँ बतानी है मार्जिनल रिवेन्यू, ये हमारा एवरेज रिवेन्यू हो गया एक तरह से। वो कह रहा है मार्जिनल रिवेन्यू बताओ, कहाँ बताओ, at the mid point of the curve. अब एवरेज रिवेन्यू के मिड पॉइंट पर हमसे पूछी है मार्जिनल रिवेन्यू। देखो जब हम मार्जिनल यहाँ बनाएंगे ना, जहाँ पर एवरेज रिवेन्यू का मिड पॉइंट होता है ना, वहाँ पर आपकी मार्जिनल रिवेन्यू जो होती है ना, ये मार्जिनल रिवेन्यू कब है, जीरो होती है। हमेशा याद रखना कि एवरेज रिवेन्यू के मिड पॉइंट से जब हम नीचे पॉइंट लेकर आएंगे तो वो मार्जिनल रिवेन्यू को उसके ज़ीरो पे जो है इंटरसेक्ट करेगा। तो जब आपका एवरेज रिवेन्यू का दो एक्सिस को टच करेगा और आपसे पूछा हो मार्जिनल रिवेन्यू बताना है मिड पॉइंट से, तो वो इक्वल टू ज़ीरो आएगा। और अगर आपसे क्वेश्चन में ये पूछ लेता कि यहाँ पर इलास्टिसिटी बताओ, यहाँ पर आपकी इक्वल टू वन होगी। तो यहाँ पर आपसे मार्जिनल रिवेन्यू पूछा है तो हम ज़ीरो के साथ जाएंगे। ऑप्शन नंबर बी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the best indicator of economic development. किसी भी देश के आर्थिक विकास को मेजर करना है, सबसे अच्छा तरीका क्या है? वहां पर आप ये देखो कि वहां के लोगों की per capital income real term में, नेशनल टर्म में कितनी है। तो यहाँ पर पर कैपिटल नेशनल इनकम अगर हम किसी भी कंट्री के लोगों की देखें कि वहाँ लोगों के पास पर कैपिटल इनकम ज़्यादा है, वो गुड्स और सर्विसेज खरीद पा रहे हैं, तो हम कहेंगे ज़्यादा वहाँ पर डेवलपमेंट हुआ है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोला गया है GDP at market price, GDP at market price है जो कि जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट से ज़्यादा है। मार्केट प्राइस की GDP GDP at factor cost से ज़्यादा है, इसका क्या रीज़न है? आप लोगों को पता है जब हम जीडीपी को मार्केट प्राइस पे निकालते हैं तो उसके अंदर हम इनडायरेक्ट टैक्स जो होते हैं ना उसको ऐड करते हैं, जिसकी वजह से आपकी जो जीडीपी है बाजार कीमत पर ज़्यादा रहेगी। और जब फैक्टर कॉस्ट में हम बात करते हैं तो हम इनडायरेक्ट टैक्स को क्या कर देते हैं, माइनस कर देते हैं। तो यही एक मेन रीज़न है इनके बीच में डिफरेंस का। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, wage and salary plus dividend paid at home, net factor income from abroad plus transfer from government. तो पर्सनल इनकम क्या होगा? तो आपसे पूछा गया है, sorry, personal income tax is equal to.
अब आपसे यहाँ पर जैसे एक फॉर्मूला दे दिया, यहाँ पर बोला है कि सैलरी और वेजेस में हमने डिविडेंड को ऐड कर दिया, बाहर से कितना पैसा है वो हमने ऐड कर लिया, गवर्नमेंट से हमें कितना पैसा मिला हमने वो ऐड कर लिया, और क्या माइनस कर दिया, आपने पर्सनल इनकम पर जो टैक्स दिया है उसको माइनस कर दिया, तो वो क्या कहलाएगा, आपकी पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम ही तो कहलाएगी। ये देखो, ये सारे पॉइंट है कि आपने कहाँ कहाँ से पैसा अर्न किया, तो ये तो हो गई आपकी इनकम। मैं आपको इसको समझा रही हूँ कि कैसे हमने इस क्वेश्चन को सोल्व किया। ये सारे पॉइंट यहाँ तक क्या हो गए, आपकी इनकम के हो गए। उसके बाद क्वेश्चन में क्या कह रहा है, आपने गवर्नमेंट को एक इनकम टैक्स दे दिया, टैक्स दे दिया। जब इनकम में से टैक्स चला जाता है तो वो जो इनकम बचती है वो क्या होती है, पर्सनल डिस्पोजेबल इनकम होती है, खर्च करने योग्य आय होती है। यहाँ पर आपका option number C right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि which of the following does not part a personal income. अब आपको पता होना चाहिए कि पर्सनल इनकम में क्या क्या चीज़ें आती हैं, क्या चीज़ नहीं आती। पर्सनल सेविंग आती है, ट्रांसफर पेमेंट गवर्नमेंट हमें जो भी सहायता देगी ट्रांसफर पेमेंट के रूप में वो भी हम इसके अंदर ऐड करते हैं। लेकिन कॉर्पोरेट का जो अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट है, नाम से क्या पता चल रहा है कि एक ऐसा प्रॉफिट जिसको डिस्ट्रीब्यूट ही नहीं करना, एक ऐसा प्रॉफिट आपने कमाया है कंपनी में जिसको हमने अभी डिस्ट्रीब्यूट ही नहीं करना, तो ये क्या कहलाएगा, ये हमारी पर्सनल इनकम का हिस्सा नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, slope of the consumption function. अब देखिए स्लोप जो होता है हम कंजप्शन फंक्शन का कैसे निकालते हैं, मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम से ही तो निकालते हैं। अगर मैंने ये आपका कंजप्शन फंक्शन बनाया तो इसका जब हम स्लोप निकालते हैं वो कैसे निकालते हैं, change in C by change in Y. तो मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, at a zero level of income, जब आपकी इनकम बिल्कुल जीरो है तो आपकी एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम पूछी है। तो आपको इसको करने का एक तरीका ये है कि एपीसी है तो जब आपकी सी बाय वाई ये आपका फॉर्मूला है, इनकम है ज़ीरो, हम हमें पता है कि इनकम ज़ीरो भी हो तब भी हम चाहे हमें उधार लेके खर्च करना पड़े, कुछ भी करना पड़े, हम कंज्यूम करते हैं क्योंकि हम बिना खाए रह नहीं सकते। तो जब इनकम ज़ीरो होती है तब भी हमारा कुछ ना कुछ कंजप्शन होता है। मान लो पाँच कंजप्शन है, सात है, छः है, तो इसका मतलब जब आपकी इनकम ज़ीरो है तो आपकी average propensity to consume infinity होगी। तो यहाँ पर इनफाइनाइट जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि हमने क्या किया है, एक्सप्लानेटरी मॉनेटरी और फिस्कल पॉलिसी यूज की है, तो इससे क्या होगा। आपसे क्वेश्चन में बोला है एग्रीगेट। अब देखिए आईएएस का जो होता है वो आपका गुड मार्केट में इक्विलिब्रियम दिखाता है, एल एम कर्व क्या करता है? आपका मनी मार्केट में इक्विलिब्रियम दिखाता है। क्वेश्चन में ये कह रहे हैं कि हमने किसी भी तरीके से इकोनॉमी में मनी की सप्लाई को बढ़ा दिया, पैसा इंक्रीज कर दिया। दूसरी तरफ गवर्नमेंट ने फिस्कल पॉलिसी में क्या किया, गवर्नमेंट ने एक्सपेंडिचर बढ़ा दिया, ठीक है। तब जब सरकार किसी भी तरीके से, चाहे मॉनेटरी पॉलिसी से या फिस्कल पॉलिसी से, जब सरकार मॉनेटरी पॉलिसी से भी और फिस्कल पॉलिसी से भी, भी वो क्या करती है, मनी की सप्लाई को इंक्रीज करती है, तो हमेशा याद रखना इकोनॉमी के अंदर क्या होगा, डिमांड ही तो बढ़ेगी। एक्सपेंशनरी मॉनेटरी पॉलिसी का मतलब क्या है, गवर्नमेंट ने किसी भी तरीके से मनी सप्लाई को इंक्रीज कर दिया, आरबीआई वगैरह ने बैंक रेट कम करके। फिस्कल पॉलिसी का मतलब है सरकार ने टैक्स वगैरह कम लिए, सरकार ने गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर कर दिया, इन्वेस्टमेंट कर दी, तो इन सब चीज़ें करने से देश में पैसा बहुत चला जाएगा, लोगों के हाथ में कैश इन हैंड आ गया, कैश आ गया तो वो क्या करेंगे, डिमांड करेंगे। तो यहाँ पर एग्रीगेट डिमांड कर्व हमारा राइट वर्ड शिफ्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका aggregate demand curve to right option, option number C यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पर बोला गया है पेमेंट जो होती है, जो फैक्टर्स को दी जाती है, वो किसके इक्वल होती है। मान लो रेंट, प्रॉफिट, वेजेस, सैलरी, ये किसके बराबर दी जाती है, ये हमारी नेट वैल्यू एडेड, जितना भी आपका जो प्रोडक्ट बना उसमें जो वैल्यू एडेड होती है वो फैक्टर्स को दी जाने वाली पेमेंट के बराबर होती है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका मैथमेटिकल क्वेश्चन है। क्वेश्चन में देखिए क्या बोला गया है, if GDP is 500 crore, depreciation 50 crore, indirect tax 30 crore, subsidy 10 crore, net factor income from abroad 20 crore, national income बोल रहे हैं। काफ़ी इजी क्वेश्चन है। देखो आपके पास जीडीपी है मार्केट प्राइस में, अगर आपको एनडीपी पे जाना है सबसे पहले क्या करो, डेप्रिसिएशन माइनस कर दो, ठीक है। डेप्रिसिएशन माइनस कर दिया कितना, 50, तो क्या बचा 450। तो आप एनडीपी पहुंच गए मार्केट प्राइस से। अब आपको मार्केट से फैक्टर में जाना है, अब आपको क्या करना है, मार्केट से किस में जाना है, फैक्टर में जाना है। आप देखो फॉर्मूला कैसे बनाया मैंने। तो क्या करोगे, इनडायरेक्ट टैक्स जो है उनको माइनस कर देते हैं हम और सब्सिडी को ऐड कर देते हैं। इनडायरेक्ट टैक्स कितने हैं हमारे, 30 हैं, 30 मैंने माइनस कर दिया तो क्या आ गया, 420 आ गया। और सब्सिडी कितनी है उसको हम ऐड कर लेंगे, सब्सिडी है 10, 10 मैंने ऐड कर दी तो 430 हो गया। ये हो गया। अब आपका क्या निकल गया, N D P F C आ गया। अभी आपका क्या निकल गया, ये N D P F C आ गया फैक्टर कॉस्ट पे। Net factor income from abroad, विदेशों से आपने कितना पैसा कमाया उसको अगर आप ऐड कर दोगे तो क्या आ जाएगा, 450 आ जाएगा। और 450 आपकी क्या आ जाएगी, ये नेशनल इनकम आ जाएगी। तो यहाँ पर 450 आपका राइट आंसर हो जाएगा। आप देखो हम कैसे स्टेप बाय स्टेप फॉर्मूले से हमने इस क्वेश्चन को सोल्व किया।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, which of the flow variable, इनमें से कौन सा फ्लो वेरिएबल है और कौन सा स्टॉक। हमने ये क्वेश्चन काफ़ी बार कर लिया कि स्टॉक और फ्लो का क्वेश्चन हमने बार बार पूछा जाता है। स्टॉक होता है जिसे at a point of time पर मेजर किया जाता है, जैसे हमारे आज की, आज की डेट पर कितनी हमारी इकोनॉमी में मनी की सप्लाई है, ये हमारा क्या हो जाएगा, स्टॉक कॉन्सेप्ट हो जाएगा। फ्लो होता है जिसे over a period of time measure किया जाता है, ठीक है, जैसे टंकी हो गया उसमें से पानी जो निकल रहा है वो चीज़, आपका एक्सपेंडिचर है, आप कंजप्शन कितना कर रहे हो, फ्लो हो गया जिसमें चेंज हो रहा है बार बार। तो यहाँ पर अब आप देखो फ्लो वेरिएबल आपका कंजप्शन जो है राइट आंसर हो जाएगा। मनी सप्लाई स्टॉक वेरिएबल है, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व कितना है हमारे पास आज के टाइम पर, ये भी स्टॉक है, अनएम्प्लॉयमेंट भी स्टॉक है, लेकिन कंजप्शन जो है इसको over a period of time measure करेंगे। ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपका मैथमेटिकल क्वेश्चन है। क्वेश्चन में बोला गया है if net national product is increase by 8.8%, population increase by 2%, तो पर कैपिटल इनकम आपको बतानी है। इस क्वेश्चन को करने के दो तरीके हैं। जब आपको ये भी परसेंटेज में गिवन है, ये भी परसेंटेज में गिवन है, तो आप क्या करो, नेट नेशनल इनकम में से इंक्रीज में से पॉपुलेशन वाले को माइनस कर दो, तो आपका पर कैपिटल इनकम में जो इंक्रीज है वो निकल जाएगा। जैसे 8.8 में से मैं अगर 2% माइनस कर दूं तो 6.8 जो है पर कैपिटल इनकम में इंक्रीज निकल जाएगा। एक तरीका तो ये है। दूसरा तरीका है, मान लो शुरू में आपकी नेशनल इनकम कितनी थी, 100 थी, ठीक है, और पॉपुलेशन भी मान लो 100 थी, और आप क्या कह रहे हो, पर कैपिटल इनकम कैसे निकाली आपने, तो नेशनल इनकम को पॉपुलेशन से डिवाइड कर दोगे तो 100 डिवाइड बाय 100, तो ये आपकी पर कैपिटल इनकम 1 निकल गई। अब क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि नेशनल इनकम बढ़ जाती है 8.8%, तो अब 100 में 100 का 8.8 करोगे तो क्या आ जाएगा, 108.8। अगर आपका पॉपुलेशन 2% से बढ़ गया, पॉपुलेशन कितनी मानी थी शुरू में हमने, 100 मानी थी, पॉपुलेशन कितने से बढ़ गया है, 2% से, तो कितना हो जाएगा 102। अब आप क्या करोगे, इन दोनों को डिवाइड कर दो, क्योंकि ये फॉर्मूला हमें पता है नेशनल इनकम को पॉपुलेशन से डिवाइड करने पर हमारा क्या आता है, हमारा पर कैपिटल इनकम आती है। और यही आपसे पूछा ना पर कैपिटल में कितना इंक्रीज आएगा। अब हम जब इन दोनों को डिवाइड कर देंगे ना तो आपका आ जाएगा 1.06। लेकिन अभी क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ, ये क्या आ गया, नया पर कैपिटल इनकम आ गया जो चेंज होने के बाद आया। शुरुआत में पर कैपिटल इनकम कितना था, शुरुआत में हमारा पर कैपिटल इनकम 1 था, उसके बाद क्या हो जाता है 1.06, या आप बोल सकते हो 1.7, कुछ भी बोल दो आप। तो उसके बाद हमारा पर कैपिटल इनकम कितना हुआ है, वन पॉइंट सॉरी यहाँ जीरो सेवन आएगा शायद, आप एक बार इसका कैलकुलेशन करना। शुरू में 1 है, फिर है 1.07। अब हम चेंज क्या करेंगे, Initial per capital, real पर नया per capital income minus previous वाला अपॉन प्रीवियस वाला, चेंज तो ऐसे निकालते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, जो नए वाला हमारा कितना निकला है, अभी नए वाला निकला हमारा 1.07, माइनस कर देंगे, शुरू में हमने कितना एज्यूम किया था, 1 निकाला था, अपॉन में क्या करेंगे, अपॉन में हमारा शुरू में कितना था, शुरू में हमारा कितना था, 1 था, अब इंटू क्या करेंगे, 100 कर देंगे, क्योंकि परसेंटेज हमें ख़त्म करना है। 1.07 में से 1 माइनस करेंगे तो क्या आएगा, 0.7। 0.7 को जब आप 100 से मल्टीप्लाई करोगे ना, 0.7 को 100 से मल्टीप्लाई करोगे तो आपका 7% क्या आ जाएगा, ये कि इनकम में इंक्रीज हुआ है। अब 7% तो ऑप्शन में है नहीं, तो आप 6.8 के साथ फिर जाओगे ही जाओगे। तो ऑप्शन नंबर सी दोनों ही तरीकों से मैंने आपको बता दिया, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, if consumption function intersect the aggregate expenditure तब क्या होता है। अब आपने देखा है ये हमारा एग्रीगेट एक्सपेंडिचर कर्व है, ठीक है, एक्सपेंडिचर जो हम खर्च करते हैं या इनकम के बराबर होता है ये, और ये क्या कह रहा है, कंजप्शन इसको इंटरसेक्ट करता है, ये आपका कंजप्शन कर्व है। तो हमें पता है अगर हम यहाँ पर सेविंग और इन्वेस्टमेंट की क्या बनाएँगे, इक्वालिटी बनाते हैं, तो हमारा सेविंग कर्व भी क्या करता है, इन्वेस्टमेंट को, ये आपका इन्वेस्टमेंट हो गया, यहाँ पर हम मैं सेविंग लेके आऊँगी ऐसे, तो जहाँ पर आपका कंजप्शन और इनकम का पॉइंट इंटरसेक्ट करता है वहाँ पर आपकी सेविंग और इन्वेस्टमेंट भी क्या होती है, बराबर होती हैं। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, identify which is not a subject of macro economics. Macro economics के अंदर हम क्या नहीं पढ़ते, मैक्रो Economics के अंदर हम इकोनॉमिक वेलफेयर को नहीं पढ़ते, ये माइक्रो Economics का पार्ट है, लेकिन प्राइजेस का डिसाइड, एम्प्लॉयमेंट कितनी है, डेवलपमेंट कितना हुआ है, ये सब हम मैक्रो, मैक्रो Economics में पढ़ते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, which among the following relate to macro economics. Macro economics में हम क्या पढ़ते हैं, आउटपुट कितना इंडस्ट्री का, रिवेन्यू फ्रॉम सीमेंट इंडस्ट्री, या आउटपुट जो है capital output ratio in a steel industry, disposable income in a of a country. अब यहाँ से पूछा है कि किसका संबंध मैक्रो Economics से है। आउटपुट ऑफ कोल इंडस्ट्री, किसी एक अकेली इंडस्ट्री की बात की गई है तो ये आप इंडिविजुअल लेवल पर स्टडी करोगे, माइक्रो का पार्ट है। Revenue from cement industry, cement industry एक इंडिविजुअल इंडस्ट्री है, इसकी स्टडी करोगे तो ये भी आपकी माइक्रो Economics का पार्ट है। उसके बाद disposable income of a country, एक कंट्री की डिस्पोजेबल खर्च करने योग्य आय जो है वो कितनी है, तो ये भी आप क्या कर रहे हो, किसी एक कंट्री की स्टडी कर रहे हो, तो एग्रीगेट में हम क्या करते हैं, तो ये वाला ऑप्शन भी राइट हो सकता है मेरे हिसाब से, disposable income of a country और capital output ratio in a steel industry, क्योंकि हम देखते हैं कि मैक्रो Economics के अंदर हम कैपिटल आउटपुट रेशियो पढ़ते हैं, एक्सेलरेटर प्रिंसिपल पढ़ते हैं जब, तो मुझे लगता है कि ये दोनों ही ऑप्शन राइट होने चाहिए, क्योंकि आप एक कंट्री की, एक नेशन की नेशनल इनकम पढ़ रहे हो तो वो भी हम मैक्रो Economics में पढ़ते हैं। तो इसीलिए इस क्वेश्चन में हल्का सा डाउट है कि दोनों में से कौन सा ज़्यादा करेक्ट होना चाहिए। अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है, किसने डिटेल एनालाइज किया था नेशनल इनकम अकाउंट्स का और उसका वैल्यूएबल कंट्रीब्यूशन है उसमें। तो ये काम जो है किसने किया था, रिचर्ड स्टोन ने नेशनल इनकम अकाउंटिंग का जो एक कहें तो वैल्यूएबल कंट्रीब्यूशन दिया था नेशनल इनकम अकाउंटिंग को सिस्टमेटिक तरीके से क्या कराकर उसको दिया था उसने। तो रिचर्ड स्टोन जो है इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इंटरनेशनल करंट अकाउंट में क्या लेते हैं। अब हम यहाँ ये समझ लेते हैं कि करंट अकाउंट में क्या आता है, इनफ्लो और आउटफ्लो आता है गुड्स एंड सर्विसेज का। उसके साथ साथ ट्रांसफ़र जो होता है, एक पक्षीय भुगतान जो होते हैं, जो कि जिनके बदले में आपको कुछ पेमेंट नहीं देनी, एक पक्ष से आते हैं, वो सब आपके करंट अकाउंट का पार्ट होते हैं। तो करंट अकाउंट का inflow and outflow of the goods and services current account में आते हैं। ट्रांसफ़र आप जो अदर कंट्रीज़ को किए, यहाँ पर भी इस क्वेश्चन में दिक्कत है, ये भी कहीं ना कहीं उसमें आता है ना, आप दूसरी कंट्रीज़ को जो एक पक्षीय भुगतान देते हो और दूसरी कंट्री आपको देती है, वो भी करंट अकाउंट में आता है। तो ये वाला और ये वाला ऐड ऑन होना चाहिए था, लेकिन हमें जो यहाँ समझना ज़रूरी है कि हमारे करंट अकाउंट में क्या आता है। तो करंट अकाउंट में हमने देखा कि inflow and outflow of goods and services और साथ साथ जो आपको एक पक्षी आप भुगतान करते हो और एक प्राप्तियाँ प्राप्त होती है, उसका डिफरेंस भी हमारा करंट अकाउंट में आता है। तो अभी मैं यहाँ कोई भी ऑप्शन करेक्ट नहीं कहूँगी, हमने सिर्फ यहाँ करंट अकाउंट का मीनिंग देखा है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला है रेचर्ड इफेक्ट। हमने ऐसा वाला डायग्राम किया हुआ है ना रेचर्ड इफेक्ट का, तो उसमें जो है किस तरीके से क्या चीज़ वो बताता है, हाउस होल्ड फाइंड आउट क्या, difficult to adjust both rise in income and fall income. हमने वहाँ क्या चीज़ पढ़ी है कि इनकम जब बढ़ जाती है तो बंदा अपना कंजप्शन बढ़ा देता है, ठीक है। रिचर्ड इफेक्ट में हमने क्या किया, जब एक पर्सन की इनकम बढ़ जाती है तब वो अपना कंजप्शन को इंक्रीज कर लेता है, उसको कोई दिक्कत नहीं आती एडजस्ट करने में। लेकिन इनकम के कम होने पर उसके लिए कंजप्शन करना कम बहुत मुश्किल काम है, क्योंकि वो उस कंजप्शन पैटर्न का आदी हो चुका है, वो चाह कर भी उसमें बहुत जल्दी एडजस्ट नहीं हो सकता। तो इसीलिए रिचर्ड इफेक्ट में क्या हम पढ़ते हैं कि हाउ इसमें डिफिकल्ट हो जाता है राइज इनकम के राइज होने पर भी एडजस्ट होना और फॉल होने पर भी, गलत बात है। इनकम बढ़ जाती है तो एडजस्ट होने में किसी को कोई दिक्कत आती नहीं है। सेकंड पढ़िए, easy to adjust rising income than falling income, ये बात सही है। जब इनकम बढ़ जाती है तब एडजस्ट करना ज़्यादा अच्छा है, जब इनकम कम हो जाती है तब एडजस्ट करना मुश्किल हो जाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी के साथ हम जाएंगे, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगर मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू इंपोर्ट बढ़ जाता है तो क्या होता है। अब आपने फॉरेन ट्रेड मल्टीप्लायर हमारा फॉर्मूला आपको पता ही होगा क्या होता है, one upon M P S plus marginal propensity to import. अब ये पूछ रहे हैं तो क्या होगा, if marginal propensity to import, जो नीचे वाली जो वैल्यू है ये आपकी बढ़ जाती है, आप दूसरे देशों से काफ़ी इंपोर्ट करते हो वो बढ़ जाता है, तो जब आपका दूसरे देशों से इंपोर्ट बढ़ जाएगा तो आपके मल्टीप्लायर की वैल्यू क्या हो जाती है, घट जाती है। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, increase the value of multiplier, जो है आपके मल्टीप्लायर की वैल्यू बढ़ेगी, ये किस पे डिपेंड करता है। अब हमें पता है हमारा मल्टीप्लायर का फॉर्मूला होता है one upon one minus M P C, और अगर टैक्स भी हम इंक्लूड कर दें तो one minus T V expenditure के टाइम पर हम यूज़ करते हैं। तो अब हम देखते हैं हमें क्या ऑप्शन दिए गए हैं इस फॉर्मूले के हिसाब से। इंक्रीज करें अगर हम मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव, अगर हम सेविंग ज़्यादा करेंगे तो हम कंजप्शन कम करेंगे, और कंजप्शन कम करेंगे तो हमारे मल्टीप्लायर की वैल्यू कम आएगी, तो ये तो हो जाएगा गलत। उसने क्या बोला है, आपकी मल्टीप्लायर की वैल्यू बढ़नी चाहिए। Decrease in tax rate, tax rate के बढ़ घटने से आपकी मल्टीप्लायर के फॉर्मूले पर इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। यहाँ पर इनकम कितनी बढ़ी है आपकी, फिर उस इनकम में आप कितना कंजप्शन करते हो, मल्टीप्लायर उस पर डिपेंड करता है। अगला है increase in marginal propensity to consume, ये राइट आंसर है, क्योंकि जैसे ही आपका कंजप्शन बढ़ जाएगा, एमपीसी बढ़ जाएगी, मल्टीप्लायर की वैल्यू भी बढ़ जाएगी। तो यही तो रिलेशन होता है एमपीसी और मल्टीप्लायर में कि जैसे ही आपकी एमपीसी की वैल्यू बढ़ेगी वैसे ही आपका क्या हो जाएगा, वैसे ही आपका मल्टीप्लायर की वैल्यू भी बढ़ जाएगी। ऑप्शन नंबर सी यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। आज का लास्ट जो क्वेश्चन रहेगा वो ये रहेगा, और इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है कि अगर हम अपने ऑटोनोमस इन्वेस्टमेंट को बढ़ाते हैं तो इससे हमारे एल एम कर्व में शिफ्ट आएगा, I S में शिफ्ट आएगा, लेफ्टवर्ड शिफ्ट आएगा या राइटवर्ड शिफ्ट आएगा। ये वाला जो आंसर आपको कमेंट सेक्शन में विद रीज़न लिखना है। बाकी बचे हुए क्वेश्चंस हम नेक्स्ट वीडियो में इस question paper को कंप्लीट कर देंगे। DSSSB का question paper है, 200 क्वेश्चंस की हमारी प्रैक्टिस हो जाएगी। इसके बाद जो अगली वीडियो आएगी कोशिश रहेगी कि उसमें एक पेपर पूरा ख़त्म हो जाए। अगर आपको मेरी वीडियो समझ आती हैं, अच्छी लगती हैं, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much for watching this.